स्टुरंट्स आज हम पढ़ेंगे फॉर्मेशन ओफ रेंबो के बारे में रेंबो कहते हैं धनक को या फिर कौसे कजा को बारिश के बाद जो हमें आसमान की तरफ साथ रंग नजर आते हैं इसे कहा जाता है धनक और ये रेंबो कैसे बनती है अगर हम इसकी बात करें तो हम कहते हैं के रेंबो क्या है ये लाइट का स्पेक्टरम है लाइट के स्पेक्टरम का क्या मतलब है कि जब सफेद रोशनी बढ़ती है और वो रोशनी बिखर जाती है अपने इज़ा में यानि कि उस उन साथ रंगों में जिन से सफेद रोशनी मिलके बनी होती है तो वो साथ रंग क्या बनाते हैं वो बनाते हैं लाइट का स्पेक्टरम और ये जो साथ रंगों का रोशनी का स्पेक्टरम है ये हमें क्यों नज़र आता है ये धनक जो है ये हमें क्यों नज़र आती है क्योंकि जब बारिश होती है तो हमने देखा है कि बारिश के बाद हमें ज्यादा तर रेंबो नजर आती है और ये जो बारिश है जब होती है तो क्या होता है कि पानी के कत्रे जो है वाटर के जो ड्रॉप्स हैं जैसे कि यहां पे भी आपको नजर आ रहे हैं ये मौजूद होते हैं और इनकी वज़ा से क्या होता है कि ये जो पानी के कत्रे हैं ये प्रिजम के तौर पे काम करते हैं प्रिजम जो है अगर हम इसकी बात करें कि ये क्या है तो प्रिजम जो है ये असल में तो तिकौन शकल का एक गलास का क्या होता है منشور ہوتا ہے यहां पे अगर हम प्रिजम को ड्रॉ करें तो इस तरह का ग्लास का यानि के शीशे का तकौन शकल में जो चीज होती है उसे कहा जाता है प्रिजम और प्रिजम जो है यह क्या होता है इसमें से रोशनी गुजर सकती है बिलकुल उसी तरह ही जो बारिश के कत्रे होते हैं अगर हम उसकी बात करें तो क्या होता है कि जब बारिश हो जाती है तो उसके बाद कुछ कत्रे जो है ऐसे होते हैं जो के हमारी फिजा में यानि के हमारा जो एटमोसफेर है उसमें मौजूद रहते हैं यानिके suspended रहते हैं word suspended जो है इसका मतलब होता है कि यहां पे यह क्या करते हैं यह पानी के कत्रे हवा में बिल्कुल लटकने की तरह से मौजूद होते हैं जिस तरह से कोई चीज लटकी हुई होती है बिल्कुल उसी तरह से ये पानी के कत्रे हमारे एट्मोसफेर में क्या होते हैं? मौजूद होते हैं और जब सूरज की रोशनी क्या होती है? कि इन बारिश के कत्रों पे पढ़ती है ये जो गोलसा यहां पे दिखाया है ये हमें क्या दिखाया है? Rain drop यनि के बारिश का कत्रा अब सूरज की रौशनी जब इस कत्रे पे पढ़ती है तो क्या होता है कि ये रौशनी इस के बिखर जाती है और बिखरने के बाद ये क्या करती है जो इसके साथ तरंग है जिससे ये सफेद रौशनी मिलके बनी होती है उसमें ये तकसीम हो जाती है और ये जो splitting है इसी की वज़ा से हमें क्या चीज़ नज़र आती है इसी की वज़ा से हमें नज़र आती है कौसे कजा या फिर धनक जिसे हम कहते हैं rainbow इसका मतलब है कि हम rainbow के बारे में अगर हम इसकी definition करें यहां कि Definition का मतलब है कि हम इसका तारूफ करें तो हम कह सकते हैं कि यह सात रंगों की एक पटी होती है जो के बारश के बाद हमें आस्मान पे नजर आती है और आसमान पे क्यों नजर आती है? क्योंकि सूरज की रोशनी जो है वो इन बारिश के कत्रों की वज़ा से डिस्पर्स हो जाती है यानि के बिखर जाती है तो हम कह सकते हैं कि बिखरने के बाद हमें क्या नजर आती है? रोशनी के बिखरने के बाद हमें नजर आते हैं सेवन कलर्स यानिके साथ रंग और ज्यादा तर अगर हम बात करें तो हमने देखा है कि ये रेंबो जो है हमेशा हमें नजर आती है बारिश के बाद जब सूरद जो है वो चमक रहा होता है यनि के जब सन शाइन कर रहा होता है अगर बारिश हो रही हो लेकिन सूरद जो है वो चमके नहीं यनि के सन शाइन ना कर रहा हो तो उस वक्त हमें रेंबो नजर नहीं आती और रेंबो जो है वो हमें सिर्फ किस वक्त नजर आती है जब बारिश हो चुकी होती है और सूरज निकल जाता है यानि कि सन शाइन हो रहा होता है और बारिश होने के बाद उसके कुछ कत्रे जो हैं वो हवा में मौजूद रहते हैं अगर बारिश हो चुकी हो और सूरज की रोशनी जो है वो ना हो یعنی کہ صورت جو ہے وہ شائن نہ کرے تب ہم رینبو نہیں دیکھ سکتے اور رینبو دیکھنے کے لیے اگر ہم ایک اور جو ہے کنڈیشن کی بات کریں کہ کس حالت میں ہمیں یہ رینبو جو ہے وہ نظر آتی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جو بھی رینبو کو دیکھ رہا ہوتا ہے یعنی کہ اگر ہم اپنی بات کریں کہ ہم رینبو کو دیکھ رہے ہیں تو جو دیکھنے والا ہوتا ہے جو رینبو کا مشاہدہ کر رہا ہوتا ہے اسے کہا جاتا ہے Observer تو ہم کیا ہوں گے ہم ہوں گے Observer جیسے کہ یہاں پہ آپ دیکھ سکتی ہیں یہ جو انسان یہاں پہ دکھایا گیا ہے یہ اس رینبو کو دیکھ رہا ہے تو یہ کیا ہے یہ ہے Observer اب اگر ہم اس Observer کی position کو نوٹ کریں کہ یہ کس طرح سے کھڑا ہے تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی جو آنکھیں ہیں وہ اس رینبو کو دیکھ رہی ہیں لیکن جو اس کی back ہے یعنی کہ جو اس کی کمر والا حصہ ہے وہ کیا ہے وہ سورج کی طرف ہے یعنی کہ اس کی back جو ہے وہ sun کی طرف ہے تو یہ جو position ہوتی ہے جس میں جو Observer ہوتا ہے وہ اس طرح اس طرح سے کھڑا ہوتا ہے کہ اس کی جو back ہوتی ہے وہ سورج کی طرف ہوتی ہے تو اس condition میں اس position میں ہم رینبو کو دیکھ سکتے ہیں اور رینبو کو ہم کیوں دیکھتے ہیں کیونکہ پانی کے کترے جو ہیں وہ ہوا میں موجود ہوتے ہیں اور جب وہ ہوا میں موجود ہوتے ہیں اور سورج کی روشنی ان پہ پڑتی ہے تو وہ سورج کی روشنی بکھر جاتی ہے اپنے سات رنگوں میں اور وہی سات رنگ جب بکھر کے ہمیں آسمان پہ نظر آتے ہیں تو وہ کیا بناتے ہیں وہ بناتے ہیں رینبو یعنی کہ کوسے کزا یا پھر دھنک تو سٹورنٹس آج ہم نے study کیا ہے formation of رینبو کے بارے میں موسیقی